CAPF AC 2021 का इंटरव्यू का शेड्यूल, जो रिमेनिंग कैंडिडेट्स थे जिनके इंटरव्यू अभी होने हैं, वो शेड्यूल आ चुका है। वो आपका 28 मार्च से स्टार्ट है और 26 ऑफ मई तक चलेगा। सिंस बीच में वो गैप है तो इस कारण से लंबा चल रहा। तो कुछ स्टूडेंट्स का डिमांड था कि जो अभी इंटरव्यू में हाईएस्ट स्कोर क्या दिए जा रहे हैं, तो ये मैंने फोर इयर्स के हाईएस्ट स्कोर लिए हैं। कुछ कैंडिडेट्स जो स्कोर कुछ जैसे ये टेन के हैं, फिर मैं नेक्स्ट स्लाइड में इसको सही से दिखाता हूँ। तो 2020, 2019, 2018, 2017, ये फोर इयर्स के हमने लिए हैं जो हाईएस्ट स्कोर प्राप्त किया गया है। तो इसमें से अब यदि आप 2020 का देखोगे तो 2020 में इनफैक्ट लास्ट थ्री इयर्स में देखो 2020 ये के मार्क्स हैं, तो 20, 19 और 18 इन तीनों ईयर में जो हाईएस्ट स्कोर है वो 113 है, यानी कि 150 में से 113 बाई 150 है। तो इसमें 2020 में देखो तो ये आ, कुछ जो कैंडिडेट्स हैं उनके मार्क्स ये तो 113 जो है थ्री कैंडिडेट्स को मिला, यानी हाईएस्ट स्कोर 113 था। 112 किसी को नहीं मिला, 111 वन कैंडिडेट को मिला, 110 एट कैंडिडेट्स को मिला, उसके बाद 108 सिक्स कैंडिडेट्स को, 107 ये आपका थ्री कैंडिडेट्स को, 105 जो है वो 13 candidate, 104 five candidate, 103 one candidate, 102 10 candidates, 101 nine candidates, 100 two candidate, 99 five candidates. अभी जब आप इंटरव्यू देने वाले हो, जिनका भी अभी देना है, हमेशा ध्यान रखो कि जो टारगेट आपका ट्रिपल डिजिट में होना चाहिए, 100 या 100 प्लस। ये डजेंट मीन कि आपका उससे कम आने पे रिजल्ट नहीं हुआ, नहीं, ऐसा नहीं है। आपका 60 भी जो मार्क्स लाए हैं इन नॉर्मल जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो उसमें से फ्यू एक्सेप्शन होते हैं जिनको 60, 60 से 70 के बीच में बहुत कम कैंडिडेट होते हैं। जैसे लास्ट वन कैंडिडेट का शायद 2019 में 60 के मार्क्स आने के बाद भी वो अंडर 50 में शायद 47 रैंक या कुछ था। तो ये फ्यू एक्सेप्शन हो सकते हैं, लेकिन नॉर्मल जो है आप कोशिश करो 100 प्लस लाने के लिए। 100 प्लस वाले में बहुत कैंडिडेट हैं, लेकिन जो मैं एवरेज बेंचमार्क मानता हूं, जो मेरा अपना अनुभव है, जो मैं कैंडिडेट्स का के साथ जो मेरा अनुभव है कपल ऑफ ईयर्स में, तो उसमें मैं मानता हूं कि जो 90 है बेंचमार्क है, 90 से नीचे लाते हो इसका मतलब है आपका परफॉर्मेंस वो खराब हो गया।
परफॉर्मेंस खराब होने का ये मतलब कभी नहीं है कि आप खराब स्टूडेंट हो, नहीं। हो सकता है उस पार्टिकुलर मोमेंट में आपका सिचुएशन ऐसा हुआ हो या हम कुछ कह रहे हैं, शायद इंटरव्यू बोर्ड को वो चीज अच्छा नहीं लगा या कुछ ऐसे स्टेटमेंट या कुछ ओपिनियन शायद वो हमारे अगेंस्ट चला गया हो। एवरी टाइम वो मशीन नहीं है, वो ह्यूमन बीइंग है। शायद उस पार्टिकुलर मोमेंट पे हमने जो कुछ बोला, शायद उसका मैसेज जो है वो जो उनको डिजायर्ड था वो उस ढंग से नहीं मिल पाया, तो ऐसे सिचुएशन होते हैं। लेकिन इन नॉर्मल जो बेंचमार्क है एक एवरेज का, वो मैं 90 मानता हूँ। 90 से ऊपर आपका है अच्छा है, 90 से नीचे आपका खराब है, 100 से ऊपर जो है बहुत अच्छा मानता हूँ, और 100 से 105 से ऊपर उसको मैं एक्सेलेंट मानता हूँ। तो ये आपके 2020 के मार्क्स हैं इंटरव्यू के। ये 2019 के जो मार्क्स हैं, तो इसमें भी देखो 113, 2020 वाले में आपके 3 कैंडिडेट्स को था, अ, 113, लेकिन इसमें जो है 4 कैंडिडेट्स को 113 मार्क्स है। फिर नेक्स्ट 112, इसमें भी कोई मार्क्स नहीं। 111 जो है 1 कैंडिडेट का है, 110 7 कैंडिडेट का है, 108 जो है वो 7 कैंडिडेट का है, 105 जो है वो 25 कैंडिडेट्स का है। देखो इसमें जो वो शायद ये मार्क्स नहीं ऐड है, जो बाद में ईडब्ल्यूएस वाले आए हैं उसके मार्क्स नहीं ऐड है, लेकिन टॉप वाले का आप देखो 104 4 कैंडिडेट्स का है, 103 2 कैंडिडेट का है, कैंडिडेट्स का, 102 जो है वो 21 कैंडिडेट्स का है, 101 जो है 14 कैंडिडेट्स का, 104 कैंडिडेट्स का, और आपके सो ये 99 है वो ओके, सो ये आपके, अ, ये 99 जो है वो 5 कैंडिडेट्स का, और 98 जो है वो 27 कैंडिडेट्स का, फिर आपका 97 जो है वो 4 कैंडिडेट्स का, और 96 जो है 19 कैंडिडेट का। फिर देखो जब इधर आप आते हो, ये मैं बेंचमार्क क्यों बोलता हूँ, ये इसमें से देखो जो 90 है, 90 से बेंचमार्क देखो इसमें 24 कैंडिडेट्स हैं, इसके बाद जो आते हैं इसमें कैंडिडेट्स इसमें अच्छा खासा इसमें भी होते हैं 80 से आपके 90 वाले में, लेकिन 80 से अब बिलो जाओ, 80 से बिलो क्या है, वेरी फ्यू एक्सेप्शनल कैंडिडेट्स हैं। अब इसमें से देखो 105 में के ऊपर चली जाओ तो 105 के ऊपर भी बहुत कम कैंडिडेट होते हैं, और आपके जो 90 से मेजोरिटी जो कैंडिडेट होते हैं वो 90 से लेकर के आपके 105 के बीच में ही ये आते हैं। इसी वजह से मैं बोलता हूँ कि जो बेंचमार्क है 90 से कम आप टॉलरेट नहीं कर सकते हो, और 100 से ऊपर आपका है तो बहुत अच्छा है। तो ये आपके और 20 ये 19 के मार्क्स इंटरव्यू मार्क्स कैंडिडेट के हैं। ये जो आपके 18 के 10 कैंडिडेट्स के है और ये 2017 के। तो देखो जो हमने कहा था ना कि 2000 जो आपका 18, 19, 20 इन तीनों ईयर में हाईएस्ट स्कोर जो है 113 दिया गया है, लेकिन 2017 में हाईएस्ट स्कोर जो है 107 दिया गया है। तो ये 2018 में देखोगे तो 113, 113 दो कैंडिडेट को मिला, 110 इसमें आपके ये चार कैंडिडेट को मिला, फिर 108 है ये चार कैंडिडेट को। फिर 2017 का देखो तो आपके 107 मार्क्स हैं ये, फिर 105 हैं थ्री कैंडिडेट्स के, फिर उसके बाद देखो 104, 2, 3, 2 ये कुछ नहीं है, फिर 101 कैंडिडेट्स के ये जो हैं 3 3 6 कैंडिडेट्स के हैं, और जो तो ये हमने 10 इसमें 10 10 लिया है और उसमें 2019 में जो मेजोरिटी ऑफ कैंडिडेट्स का कर दिया है और 2020 में कुछ को दिखाया। तो कुल मिलाकर के यदि हम देखते हैं तो आपका टारगेट जो होना चाहिए इस समय जो भी आप इंटरव्यू देने वाले हो, तो आपका लक्ष्य जो होना चाहिए कि वो आप 100 एंड प्लस 100 प्लस ये करने की कोशिश करो। 105 प्लस में ऑलरेडी मैंने बताया कि वो एक्सेलेंट मार्क्स है। वो समटाइम क्या होता है ना, सिचुएशन मैटर करता है। जैसे आपका जो दिया हुआ रहता है कि एनसीसी वगैरह जो कैंडिडेट्स हैं तो उनको ठीक ठाक मार्क्स मिलता है, लेकिन ये हमेशा नहीं होता है। एनसीसी आप किए हुए हो, लेकिन एनसीसी करने का ये मतलब नहीं है कि आपको ऑटोमेटिकली मार्क्स मिल जाता। नहीं, एनसीसी के बाद आप जस्टिफाई करते हो, एनसीसी किए हो, उससे आपको प्रॉपर लर्निंग हुई है, आपने प्रॉपर चीज़ों को सीखा है, तो डेफिनेटली जो है वो आपका ठीक ठाक मार्क्स आएगा। तो ये जस्ट एक स्मॉल इंफॉर्मेशन की हाईएस्ट आपका ये मार्क्स हैं, उसको ही आपको टारगेट करना चाहिए। Okay, thank you.